Hello Students, मैं अंजू सांगवान आप सब बच्चों का स्वागत करती हूँ on my channel New Era Maths Classes। और आज के लेक्चर में हम करेंगे Rank of Matrix की थर्ड एक्सरसाइज, दो मैं करवा चुकी हूँ आपको। इसके बाद हम सेवन चैप्टर के जो लास्ट एक्सरसाइज है उस पर एक लेक्चर और बनाना पड़ेगा, सेवन पॉइंट फाइव पे हाफ एक्सरसाइज रहती है, तो कल के लेक्चर में हम सेवन पॉइंट फाइव करेंगे। आज हम करेंगे Rank of Matrix, ठीक है। थर्ड और फोर्थ चैप्टर की एक्सरसाइज मैं आपको करवाऊंगी और सिक्स चैप्टर हम करेंगे लास्ट में। ओके, कई बच्चे पूछते हैं कि मैडम सिलेबस कंप्लीट होगा कि नहीं, ऑल जो B.A B.Sc का सिलेबस है आपके पास सेमेस्टर फर्स्ट, then मैं कोशिश करूंगी कि सिलेबस आपका कंप्लीट करवा सकूं। एग्ज़ाम आपके शायद जैन के लास्ट में या फैब के स्टार्टिंग में होंगे, तो तब तक कोशिश करते हैं अगर सिलेबस कंप्लीट होता है तो, एंड जितना होता है इतना करते हैं। तो चले देखिए एक्सरसाइज 2.3 आज हम कर रहे हैं। यहाँ पे क्वेश्चन फर्स्ट है आपके पास, reduce the matrix in normal form. First question के चार पार्ट हैं, मैं आपको फोर्थ पार्ट करवा रही हूँ। यहाँ पे यहाँ पे आपको मैट्रिक्स को normal form में रिड्यूस करना है। अब normal form क्या होती है मैट्रिक्स की, ये मैं आपको करवा चुकी हूँ जब मैंने आपको सेकंड चैप्टर करवाया था। अगर हम ए मैट्रिक्स को रिड्यूस करें in the form I R zero, here यहाँ पे जो I R है that means identity matrix of order R, ठीक है। आर की वैल्यू जो आप जैसे क्वेश्चन बन सॉल्व करेंगे तो वहाँ पे चेक करेंगे टू ऑर्डर की, थ्री ऑर्डर की, तो यहाँ पे आर की वैल्यू जो वो इसका ऑर्डर शो कर रहा है आर। एंड सेकंड फॉर्म आप कैसे लिख सकते हैं, I R zero, zero is the zero matrix, ठीक है। जैसे जीरो मैट्रिक्स आपके पास ऐसे भी हो सकती है, ठीक है, zero matrix column and row में भी हो सकती है, टू क्रॉस टू भी हो सकती है, जैसे भी बनती है। एंड थर्ड आप लिख सकते हैं कि आप इस तरह से बनाओ normal form, ठीक है। तो इस टाइप से आपको ए मैट्रिक्स को ऑपरेशन अप्लाई करके यहाँ पे आप रो और कॉलम ऑपरेशन दोनों अप्लाई कर सकते हैं और आपको मैट्रिक्स ए को इन फॉर्म्स में रिड्यूस करना है। ये होती है normal form. जैसे आपके पास क्वेश्चन दे रखा है, क्वेश्चन मैंने पहले ही यहाँ पे सॉल्व कर दिया है ताकि कैलकुलेशन में कोई मिस्टेक भी ना हो और फटाफट हमारा लेक्चर भी हो जाए। ए आपके पास मैट्रिक्स गिवन है जीरो टू थ्री। अब देखिए लीडिंग एलिमेंट, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि हमें स्टार्टिंग में आइडेंटिटी बनानी होती है। अब यहाँ पे आइडेंटिटी बनाते हैं, मान लीजिए कि टू क्रॉस टू की अगर हम देख रहे हैं वन जीरो जीरो वन, तो स्टार्टिंग में हमें क्या चाहिए, वन चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे नंबर चाहिए वन, इसलिए मैं इंटरचेंज कर लेती हूँ और कॉलम जो रो को रो फर्स्ट को रो सेकंड से हमने इंटरचेंज कर लिया। Then second row आ जाएगी फर्स्ट रो पे के प्लेस पे और first row is second place पे, ठीक है। इसके बाद हमने ऑपरेशन अप्लाई किया, row three minus R three में से हमने टू are one यानी फर्स्ट रो को टू से मल्टीप्लाई किया, थर्ड में से माइनस कर दिया। क्यों किया? क्योंकि हमें यहाँ पे आइडेंटिटी बनाएंगे तो अगर मैं यहाँ पे वन भी बना लेती हूँ तो वन जीरो जीरो, मुझे ये नंबर जीरो जीरो चाहिए, इसलिए हमने इस प्लेस को जीरो बना लिया। ओके, अब देखते हैं हम और क्या चेंज कर सकते हैं। इसके बाद हमने इसको वन बनाया, मीन्स कॉलम फर्स्ट को टू से डिवाइड कर दिया ताकि बाकी नंबर्स को इफेक्ट ना करे, इसलिए यहाँ पे हमने कॉलम ऑपरेशन अप्लाई कर लिया। ठीक है, वन जीरो जीरो मिल गया हमें। देन नेक्स्ट टाइम हम इस फर्स्ट रो को जीरो बनाएंगे। ओके, यहाँ पे देखते हैं हमने ऑपरेशन अप्लाई किए कॉलम, कॉलम टू में से थ्री इंटू थर्ड कॉलम, ठीक है, column second minus three into C three C one, इसको थ्री से मल्टीप्लाई किए, सेकंड में से माइनस कर दिया, इसको फाइव से मल्टीप्लाई करो, थर्ड कॉलम में से माइनस करो और इसको फोर से करेंगे और फोर्थ में से अप्लाई कर, माइनस करेंगे, देन ये आ जाएगा आपके पास जीरो जीरो जीरो, तीनों प्लेसेस पे जीरो आ जाएगा। ठीक है, देन नेक्स्ट हम क्या कर लेते हैं, आर थ्री में से रो थ्री में से रो टू माइनस कर लेते हैं। अब देखिए जैसे आप माइनस कर रहे हो दोनों नंबर सेम है, यहाँ पे जीरो जीरो आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट टाइम अगर आप आइडेंटिटी बना रहे हो, यहाँ पे आपके पास टू क्रॉस टू की आइडेंटिटी भी बन सकती है। ओके, और यहाँ पे हम थ्री क्रॉस थ्री की भी बना सकते हैं। वो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आप जैसे जैसे करते जाओगे वो आपको पता चलता जाएगा। अब यहाँ पे अगर मैं वन बनाती हूँ दिस नंबर, देन मैं कॉलम सेकंड को टू से डिवाइड कर लेती हूँ और कॉलम थर्ड को थ्री से डिवाइड कर लेते हैं, देन यहाँ पे वन एंड वन नंबर आ जाएगा। ओके, इसके बाद यहाँ इस प्लेस को आप जीरो बना सकते हो। कैसे, किसी भी सेकंड या थर्ड कॉलम को फोर से मल्टीप्लाई कीजिए और फोर्थ में से आप माइनस कर देंगे। ठीक है, और इन दोनों को माइनस करेंगे देन यहाँ पे भी जीरो आ सकता है। देन हमने इस नंबर को और इस नंबर को दोनों को जीरो बना लिया हमने यहाँ पे। अब रह गया हमारे पास माइनस टेन। अब हम क्या कर सकते हैं कि माइनस टेन को अगर मैं रो फोर्थ थर्ड रो को टेन से डिवाइड कर देती, माइनस टेन से डिवाइड कर लेती हूँ, ऑपरेशन अप्लाई करेंगे, next is R four into minus one by ten. Means अगर मैं रो थर्ड को one minus one by ten से डिवाइड करती हूँ तो यहाँ पे मेरा वन बन जाता है। दैट मीन्स हमारा ये आ गया यहाँ पे वन। ठीक है, अब हमें आइडेंटिटी बनानी है। अब यहाँ पे देखिए आइडेंटिटी तो वन जीरो जीरो वन यहाँ पे भी बन जाती है, बट बाकी सारे नंबर जीरो होने चाहिए, समझ गए। अगर यहाँ पे देखें, अगर यहाँ ये प्लेस जीरो होता तो यहाँ पे बन जाती this form I R zero zero zero, but इस इस नंबर को आपको इधर शिफ्ट करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सारे नंबर जीरो होने चाहिए, इन नंबर्स में कोई भी नॉन जीरो नंबर नहीं होना चाहिए। ओके, तो हम यहाँ पे ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, रो फोर को और थर्ड को इंटरचेंज कर लेते हैं, ये कॉलम इधर आ जाएगा and third column fourth place पे। अब यहाँ पे देखिए one zero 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 one zero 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 one, this is the identity जो ये आपके पास बन रही है, ये आइडेंटिटी थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर की, समझ गए। देन थ्री, ये आप इसको हम लिख सकते हैं आई थ्री, एंड ये जो कॉलम आपके पास बच रहा है fourth column, this is the zero matrix, means ये आ जाएगा जीरो जीरो जीरो। ओके, ये बन गया आपके पास आई थ्री जीरो। ओके, अगर यही मैट्रिक्स जो ये आपके पास आया है, अगर मैं इसको ऐसे लिख देती हूँ ए First 1 0 0 0 0 1 0 और लास्ट नंबर हमारा होता है यहाँ पे 0। यहाँ पे तो हमारा 1 है इसलिए हमने इसको इंटर-, इंटरचेंज किया और ऐड, जो है 3 ऑर्डर की आइडेंटिटी बना ली हमने। अगर यहाँ पे मेरे पास 0 है देन मेरे पास जो ये आइडेंटिटी आएगी this is the, this is identity of order 2, समझ गए। तो इसकी normal form हम कैसे लिखेंगे, ये आइडेंटिटी होगी 1 0 0 1 2 क्रॉस 2, ठीक है। इसके बाद इसके पैरेलल जितने भी ये हमारे चल रहा है, इसके पैरेलल जितने बनेंगे this is the zero matrix, this is the 2 cross 2 order की जीरो मैट्रिक्स, ओके। इसके बाद आप इधर भी देखेंगे, इधर ये, ये जीरो आ रही है दोनों, ये also zero matrix is a row matrix and ये भी आपके पास जीरो मैट्रिक्स, तो इस ए की बन जाती ये normal form, समझ गए। अब यहाँ पे जैसे आपके पास 3 क्रॉस 3 ऑर्डर की है तो इसके पैरेलल देखेंगे, अगर आपके पास एक रो और होती जीरो देन आप यही आपके बन जाती आई थ्री जीरो जीरो जीरो, समझ गए। अब यहाँ पे राइट साइड में यानी कि लास्ट कॉलम 0 है तो इसकी फॉर्म लिखेंगे आई थ्री जीरो। रैंक कैसे बताते हैं, अगर normal form में रिड्यूस करना है और हमें इसका रैंक बताना है तो बाय normal form भी आप मैट्रिक्स का रैंक फाइंड आउट कर सकते हैं। सबसे पहले मैट्रिक्स को चेंज करेंगे हम normal form में, normal form हमारी आ जाती है आई थ्री जीरो। यहाँ पे आपको चेक करना है कि आइडेंटिटी कितने ऑर्डर की है। देखिए यहाँ पे 3 क्रॉस 3 ऑर्डर की है, then rank of A is 3, understand. तो आप रैंक जो normal form से बता सकते हैं। अगर पूछा नहीं जाता क्वेश्चन में कि आप, अ, रो एकेलन या कॉलम एकेलन फॉर्म से रैंक निकालिए, अगर डायरेक्ट का, का बोला जाता है कि आप rank of matrix find out कीजिए तो आप जो हो normal form से भी निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए ये मैट्रिक्स आपने किसी भी मैट्रिक्स को रिड्यूस किया है इस फॉर्म में मीन्स दिस, तो यहाँ पे आइडेंटिटी 2 क्रॉस 2 यानी 2 ऑर्डर की, तो rank of this matrix is 2 हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आप रैंक भी बता सकते हो और normal form में रिड्यूस कर सकते हो। यहाँ पे थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा कि जो आइडेंटिटी ऑपरेशन अप्लाई करते जा रहे हो, स्टार्टिंग में आप 1 बनाइए, इसके बाद 0 0 जितने ही बन रहे हैं इस तरह से बनाइए कि सबसे पहले हमारे पास 2 क्रॉस 2 की आइडेंटिटी आ जाए। अगर बन जाती है देन सही है, इसके बाद अगर नहीं इधर नॉन जीरो नंबर बचते हैं तो आप एडजस्ट कीजिए कि 3 क्रॉस 3 की बनेगी। वो अकॉर्डिंग टू मैट्रिक्स जो वो चेंज होती रहती है फॉर्म, अ, 2 क्रॉस 2 की बन सकती है, ओके, एंड 3 क्रॉस 3 की बन सकती है, वो ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स पे डिपेंड करता है। देखिए क्वेश्चन थर्ड मैं करवा रही हूँ आपको, और सेकंड क्वेश्चन वैसे ही है बिल्कुल जैसे मैंने अभी आपको एक क्वेश्चन करवाया है फर्स्ट का फोर्थ पार्ट, वहाँ पे भी आपको normal form में चेंज करना है और रैंक फाइंड आउट करना है, ठीक है। उसके जितने भी बाकी पार्ट्स हैं, जैसे सेकंड क्वेश्चन हो गया, कंप्लीट सेकंड एंड फर्स्ट के पार्ट्स, उनके मैं पीडीएफ और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगी, आप वहाँ से चेक कर लेना। देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या है, reduce the matrix A Two I three zero. यहाँ पे हमें दे रखा है कि इस मैट्रिक्स को इस normal form में चेंज करना है, समझ गए। इस मैट्रिक्स की normal form बनाएंगे तो थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर की आइडेंटिटी हमें चाहिए और ज़ीरो मैट्रिक्स चाहिए, मीन्स फोर्थ कॉलम हमें ज़ीरो बनाना है और स्टार्टिंग के थ्री जो थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स, यानी अगर इसको हम यहाँ से स्किप करेंगे तो यहाँ से हमें थ्री क्रॉस थ्री की आइडेंटिटी बनानी है। ओके, अब मुझे लगता है कि ये question comparison to first question easy पड़ता है क्योंकि यहाँ पे दे रखा होता है कि आपको चेंज किस में करना है, समझ गए। अब देखिए यहाँ से सबसे पहले जो आपके पास दे रखा है ए मैट्रिक्स, इसमें हम चेंज करेंगे, जितनी भी आप जीरो बना सकते हैं लास्ट कॉलम में या स्टार्टिंग का लीडिंग नंबर तो हमारे पास वन है ही। इसके बाद कॉलम फोर में से कॉलम सेकंड हमने माइनस कर लिया, दिस एंड दिस. देखिए कॉलम फोर है, ठीक है, और ये कॉलम सेकंड है, क्योंकि ये नंबर और ये नंबर सेम है इसलिए यहाँ पे जीरो जीरो बन जाएगा, ठीक है। इसके बाद हमने ऑपरेशन अप्लाई किया, R two minus four R one and R three minus two R two. इसके बाद हमने इन नंबर्स को जीरो बनाया क्योंकि ये तो हमें वन चाहिए है आइडेंटिटी के लिए, one zero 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 one zero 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 one, इस तरह से आपको बनाना है, ठीक है। इसके बाद हमने ऑपरेशन अप्लाई किया, सी सी टू में चेंज किया है, C two plus C one, इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये नंबर जीरो बन जाएगा। And C three C three में से इसको क्या करते हैं, टू से मल्टीप्लाई करते हैं और सी थ्री में माइनस कर लेते हैं। ओके, देन ये ये तो जीरो था ही हमारे पास, दोनों भी नंबर जीरो बन जाएंगे। वन जीरो जीरो मिल गया। पूरे कॉलम को इसको हमें जीरो बनाना है क्योंकि हमें जो फॉर्म चाहिए वो चाहिए आई थ्री ज़ीरो, इसका मतलब फोर्थ कॉलम जीरो होना चाहिए और स्टार्टिंग के थ्री कॉलम में identity of three cross three, ठीक है। Then R two second row में हम चेंज करेंगे, are to को हमने छः से डिवाइड किया, यहाँ पे मुझे वन चाहिए इसके बाद, इसलिए मैं क्या करती हूँ सेकेंड रो को मैं सिक्स से डिवाइड कर लेती हूँ, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा minus three by two and यहाँ पे आ जाएगा वन। ओके, इसके बाद ये मिल गया हमें। इसके बाद मुझे इस नंबर को जीरो चाहिए और इसको मुझे यहाँ पे मुझे वन चाहिए, ठीक है, और यहाँ पे ज़ीरो। देन नेक्स्ट हम करते हैं, यहाँ पे जीरो बनाते हैं, सेकेंड रो को चार से मल्टीप्लाई कीजिए और थर्ड में से माइनस कर देंगे, देन नेक्स्ट आ जाएगा हमारे पास ये नंबर ज़ीरो बन जाएगा। फोर के प्लेस पे हमने जीरो बना लिया एंड एंड इसको जब आप चार से मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री बाई टू को हमने फोर से मल्टीप्लाई किया, माइनस सिक्स, और जैसे ही आप माइनस सिक्स को माइनस सिक्स से माइनस करेंगे देन ये नंबर भी हमारे पास ज़ीरो बन जाएगा, ठीक है। ये आ गया ज़ीरो। इसके बाद मुझे यहाँ पे ज़ीरो चाहिए तो इस सेकंड कॉलम को थ्री बाय टू से मल्टीप्लाई करके ऐड कर देंगे थर्ड में। ओके, एंड फोर्थ जो ये है आपके पास माइनस टू, इसको भी मुझे यहाँ पे वन बनाना है। वन क्यों बनाना है? क्योंकि मुझे थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर की चाहिए मैट्रिक्स, तो यहाँ पे जीरो आ चुका। हम इसको और इसको इंटरचेंज कर लेंगे ताकि यहाँ पे जैसे अभी हमने यहाँ पे वन बनाया, इसको हमने जो हम माइनस कर लिया कॉलम कॉलम फोर को माइनस हाफ सॉरी मल्टीप्लाई करेंगे माइनस हाफ से, तो यहाँ पे वन आ जाएगा एंड ये प्लेस हमारा जीरो हो गया। अब हम इंटरचेंज करेंगे column third and column fourth को, बिकॉज यहाँ पे आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। ये ये आपके पास फॉर्म आ जाती है जो हमें बोला गया था कि आई थ्री जीरो बनाइए। This is the I three, क्योंकि यहाँ पे थ्री क्रॉस थ्री ऑर्डर की आइडेंटिटी बन रही है और ये क्योंकि पूरा कॉलम जीरो है, ये आ जाएगा जीरो मैट्रिक्स। ठीक है, अब Rank of Matrix हम क्या बताते हैं, Rank of Matrix ए, जितने भी आपके पास ऑर्डर की आइडेंटिटी बनती है, बात वही है कि आ, देखा जाए तो there are three non zero row, क्योंकि इसके अंदर भी नॉन जीरो नंबर आ रहा है, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, तीनों के तीनों जो रो है वो नॉन जीरो, बट हम वो रो अकेले कॉलम अकेले में चेक करते हैं। Normal form में आपको चेक करना है कि कितने ऑर्डर की आइडेंटिटी आप यहाँ पे बना रहे हो इन Normal form. थ्री आ रही है तो rank of matrix A is three. ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको इस तरह से गिवन होता है तो वो और भी ज़्यादा ईजी पड़ता है निकालने में। क्वेश्चन फोर्थ में जो दे रखा है आपके पास ए मैट्रिक्स दे रखी है और उसको आपको आइडेंटिटी मैट्रिक्स में चेंज करना है, तो आप एलिमेंट्री ऑपरेशन अप्लाई कीजिए और आइडेंटिटी में उसको चेंज करना है। वो सिंपल क्वेश्चन है, आप पीडीएफ में उसको चेक कर लेना। क्वेश्चन फाइव देखिए, ये है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, समझने का भी है। एक्सप्रेस ए मैट्रिक्स, ये मैट्रिक्स गिवन है as a product of elementary matrices. इसकी मैं थ्योरम्स जो जब मैंने चैप्टर करवाया था Rank of Matrix, वहाँ पे मैं बहुत अच्छे से और डिटेल में बता चुकी हूँ कि एलिमेंट्री ऑपरेशंस कैसे होते हैं, कैसे अप्लाई करने हैं, क्या होते हैं और कैसे हम उनको बनाते हैं। अब देखिए, हमें ए मैट्रिक्स को क्या लिखना है, product of elementary matrices. Elementary matrices बनती है एलिमेंट्री ऑपरेशन से, और एलिमेंट्री ऑपरेशन क्या होते हैं, जब हम मैट्रिक्स ए को रिड्यूस करते हैं आइडेंटिटी में और जो आप यूज़ करते हो ऑपरेशन, इनको बोलते हैं एलिमेंट्री ऑपरेशन। समझ गए। ए मैट्रिक्स दे रखी है हमने यहाँ पे। सबसे पहले हम ए मैट्रिक्स को आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाएंगे। आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाएंगे तो आपके पास ऑपरेशन अप्लाई करने पड़ेंगे यहाँ पे। तो जो जो ऑपरेशन अप्लाई कर रहे हो इनको हम बोलते हैं एलिमेंट्री ऑपरेशंस। सबसे पहले हमने दो नंबर को जीरो बनाया, R two minus R one and R three minus R one. ठीक है, ये जितना भी चेंज होते हैं हमने यहाँ पे ऑपरेशन अप्लाई किया। उसके बाद हमने आर वन में से three R two operation apply किया, देन कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करेंगे कि इसको जो है कॉलम थ्री को फर्स्ट को थ्री से मल्टीप्लाई कीजिए और इसमें से माइनस कीजिए, ये प्लेस भी हमारा ज़ीरो आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे हम चेक करते हैं कि आपने कौन कौन से ऑपरेशन अप्लाई किए हैं ए मैट्रिक्स को आइडेंटिटी बनाने में, जो जो भी यूज़ किया है वो ऑपरेशन देखिए, R two R two minus R one, second operation आपने अप्लाई किया R three R three minus R one, next is R one R one minus three R two and last है आपके पास कॉलम थ्री, कॉलम operation three minus three C one. इसको एलिमेंट्री फॉर्म में कैसे लिखते हैं, आर टू, देखिए यहाँ पे टू आर वन को माइनस वन से मल्टीप्लाई किया और आर वन में से माइनस कर दिया, इसको हम लिखेंगे आर वन माइनस वन। समझ गए? ये मैं बहुत अच्छे से बता चुकी हूँ आपको डिटेल में। R two minus R one, इसका मतलब यही है कि आर वन को मैंने माइनस वन से मल्टीप्लाई किया और ऐड कर दिया आर टू में। Okay, next is R three minus, इसको आप लिखोगे R three one minus one. First यहाँ पे रो अप्लाई कर रहे हैं हम, तो रो एलिमेंट्री ऑपरेशन हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट रो को माइनस वन से मल्टीप्लाई करो और आर थ्री यानी कि थर्ड रो में ऐड कर दीजिए। ये क्या बनेगा, R one three minus one, sorry two, उल्टा लिख दिया हमने यहाँ पे, आर टू है माइनस थ्री। देखिए आर टू को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और ऐड कर देंगे वन में, जहाँ पे कॉमा आ जाता है इसका मतलब वहाँ पे हम ऐड कर रहे हैं। आर वन को आर टू में ऐड कर रहे हैं, बट यहाँ पे हमने माइनस वन लिखा, मतलब आर वन को माइनस वन से मल्टीप्लाई करके आर टू में ऐड कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए इसको आप लिखोगे column three and one, three one minus three. First column को माइनस थ्री से मल्टीप्लाई किया और थर्ड कॉलम में हमने ऐड कर दिया, ठीक है। एलिमेंट्री ऑपरेशन जो मैट्रिक्स बनाई है, एलिमेंट्री ऑपरेशन मैट्रिक्स क्या होता है, जो आइडेंटिटी मैट्रिक्स पे अप्लाई करते हैं और इनको हम लिखते हैं रो ई ऑफ, सबसे पहले आप थर्ड रो का ले लीजिए three one minus one, E हमने अप्लाई लगा दिया यहाँ पे, इसका मतलब आप ये ऑपरेशन आइडेंटिटी मैट्रिक्स पे अप्लाई कर रहे हो और हमारे पास मैट्रिक्स आ रही है। इसके बाद E three one minus one, इसको हम लिख सकते हैं row E two one minus one. इसका मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स पे रो फर्स्ट को आपने माइनस वन से मल्टीप्लाई किया और रो सेकंड में ऐड कर दिया, ठीक है। दूसरी मैट्रिक्स आ गई, थर्ड एलिमेंट्री मैट्रिक्स आ जाएगी, रो ऑपरेशन अप्लाई कर रहे हैं E one two minus three and fourth is this is column. अब हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स में कॉलम ऑपरेशन अप्लाई करेंगे ई थ्री वन माइनस थ्री, ठीक है। अगर ये आपके पास these are these are elementary matrix, elementary matrices, क्योंकि ये सारी हमने इन्हीं ऑपरेशन से एलिमेंट्री मैट्राइसेस बनाई है। एलिमेंट्री मैट्रिक्स होता है जो ऑपरेशन आप आइडेंटिटी मैट्रिक्स पे अप्लाई करते हैं। अब देखिए आइडेंटिटी मैट्रिक्स कब आई है, अब यहाँ से आप लिख सकते हो आई थ्री मैट्रिक्स। ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स इन्हीं ऑपरेशंस की हेल्प से हमने बनाई है और इन्हीं ऑपरेशंस की हेल्प से हमने एलिमेंट्री मैट्राइसेस बनाई है। देन आप आई थ्री लिखेंगे, यानी कि this matrix is equal to R into E three one minus one multiply by R E two one minus one Then third matrix R E one two minus three, फिर ए, ए के लेफ्ट में सारे के सारे आपको रो एलिमेंट्री मैट्रिक्स रखनी है और ए के राइट में कॉलम एलिमेंट्री मैट्रिक्स, क्योंकि कॉलम हमारे पास एक ही है, क्योंकि हमने एक ही कॉलम ऑपरेशन अप्लाई किया था, ये कॉलम मैट्रिक्स हो जाएगा। ठीक है, अब मुझे ए मैट्रिक्स को निकालना है, ए मैट्रिक्स को as a product of elementary matrices. अब हमने एलिमेंट्री मैट्रिक्स तो निकाल लिया कि ये, ये बनेंगे हमारे पास चार, first second third and fourth, but हमें ए को लिखना है। ठीक है, तो इन मैट्रिक्स को आपको इधर शिफ्ट करना है। जैसे ही आप इधर शिफ्ट करेंगे इनवर्स में चेंज हो जाएंगे। अंडरस्टैंड? इनको आप लिख सकते हैं, अगर इनवर्स अप्लाई करते हैं A B inverse, B inverse A inverse होता है। ठीक है, जैसे ही आप इन मैट्रिक्स को लेफ्ट में लेके आते हैं देन सबसे पहले लास्ट मैट्रिक्स, मैट्रिक्स जाएगी, means R E one two minus three inverse. ठीक है, फिर इसके बाद दिस मैट्रिक्स, क्योंकि हम, हम जो है लास्ट से लेके, लेके आते हैं, इनवर्स अप्लाई करते हैं, then R E two one minus one inverse, then R E three one minus one इसका इनवर्स, और सॉरी इसको आप इधर लाएंगे C E three one minus three, this inverse equal to A matrix. तो ए मैट्रिक्स हमने निकाली, तो हमने यहाँ पे इनको लेफ्ट हैंड साइड पे ले आए और लेफ्ट हैंड साइड पे आते ही हमारे पास इनवर्स में चेंज हो जाएंगी और आई थ्री को इन सबसे मल्टीप्लाई करेंगे तो यही आंसर है। हम इनवर्स को सॉल्व करेंगे, इनवर्स आ जाएगा यहाँ से आर ई वन टू, अगर इनवर्स लेके चलते हैं तो ये जो माइनस होता है ये प्लस हो जाता है, मीन्स थ्री। यहाँ से इनवर्स सॉल्व हो गया, इसका इनवर्स सॉल्व करते हैं R E two one one and यहाँ से आ जाएगा R E three one one, क्योंकि इनवर्स है, इनवर्स जो हम शिफ्ट करेंगे एलिमेंट्री ऑपरेशन में तो ये रूल होता है हमारा कि ये माइनस प्लस हो जाएगा, अगर यहाँ प्लस होता तो ये माइनस हो जाता। ठीक है, सी नेक्स्ट इज कॉलम यानी कि C E three one three, सबका इनवर्स सॉल्व हो गया यहाँ पे। ठीक है, इनवर्स सॉल्व करने के बाद हम ये एलिमेंट्री मैट्रिक्स लगाते हैं। ये जो ऑपरेशन अप्लाई करते हो आप ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स पे सॉल्व करेंगे, जीरो वन जीरो, और आइडेंटिटी मैट्रिक्स कितने ऑर्डर की लेनी है, जितने ऑर्डर की मैट्रिक्स गिवन होगी। ठीक है, यहाँ पे अप्लाई कीजिए R one two three, mean second row को थ्री से मल्टीप्लाई कीजिए और फर्स्ट में ऐड कर दीजिए, ये आ जाएगा one three zero zero one zero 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 one. Next को मल्टीप्लाई करेंगे, आर वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे, सेकंड में ऐड कर देंगे, means one zero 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 यहाँ पे ऐड करेंगे one one zero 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 one, ठीक है। This is multiply by third बनाएंगे यहाँ पे, फर्स्ट रो को वन से मल्टी, यानी कि फर्स्ट और सेकंड को थर्ड को ऐड कर देना है, वन जीरो जीरो, और चेंज किस में होगा, जो फर्स्ट नंबर पे, फर्स्ट प्लेस पे जो नंबर होता है, zero one zero zero one one, ठीक है। एंड लास्ट मैट्रिक्स रह जाती है आपके पास, इसको मैं रफ कर रही हूँ यहाँ से। Last matrix is this is R three one, यानी कि फर्स्ट, फर्स्ट रो को लास्ट है कॉलम, कॉलम अप्लाई करेंगे, कॉलम फर्स्ट को थ्री से मल्टीप्लाई करके थर्ड में ऐड कर देंगे, तो कॉलम फर्स्ट को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा one zero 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 one zero and three zero zero and equal to A matrix. तो ए मैट्रिक्स को हमने लिख दिया मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई ऑफ एलिमेंट्री मैट्राइसेस में, ठीक है। इस तरह से आपको करना है एलिमेंट्री मैट्राइसेस। क्वेश्चन सिक्स था आपके पास, इसका मैं मेथड आपको समझा देती हूँ यहाँ पे, क्वेश्चन मैं पीडीएफ में डाल दूंगी, वहाँ से आप देख लेना। तो देखो क्वेश्चन सिक्स में क्या करना है, यूजिंग, यूजिंग एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन आपको इनवर्स फाइंड आउट करना है किसी भी मैट्रिक्स का, ठीक है। मान लीजिए आपके पास ये मैट्रिक्स गिवन है, आपको एलिमेंट्री ऑपरेशन अप्लाई करने करके इसका इनवर्स फाइंड आउट करना है। अब ए मैट्रिक्स को आप लिख सकते हैं आई इंटू ए। ये एक बच्चे ने क्वेश्चन भी पूछा था कि आई इंटू ए को हमने ए क्यों लिखा। अब किसी भी नंबर को three equal to three into two, sorry three into one, किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे इटसेल्फ आता है। इसी तरह से आप किसी भी मैट्रिक्स को आइडेंटिटी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो वही मैट्रिक्स आएगी, ठीक है। अब हम इसका इनवर्स फाइंड आउट करना है। अब देखिए यहाँ पे इनवर्स कैसे निकालते हो आप, ए इंटू बी मैट्रिक्स, दो मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करती हूँ और आइडेंटिटी आ जाता है, then we can say that B is inverse of matrix A. यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि बी जो है वो ए मैट्रिक्स का इनवर्स है, ओके। इसलिए अब हमें यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे ए मैट्रिक्स की वैल्यू रख दीजिए आप। ए मैट्रिक्स जैसे कि मान लीजिए आपके पास यही क्वेश्चन गिवन है, फॉर एग्जांपल one three three one four three one three four, हमने यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे ए मैट्रिक्स की वैल्यू रख दी है। आइडेंटिटी उतने ही ऑर्डर की लेनी है जितने ऑर्डर की आपके पास मैट्रिक्स गिवन है, one zero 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 one zero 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 one, और ये ए मैट्रिक्स आप ए ही रखेंगे, मीन्स हम इसकी वैल्यू नहीं रखेंगे, ओके। अब हमें एलिमेंट्री मैट्रिक्स जो ऑपरेशन अप्लाई करने हैं, एलिमेंट्री ऑपरेशन मतलब हमें इस मैट्रिक्स को आइडेंटिटी मैट्रिक्स में चेंज करना है, किसको, जो राइट हैंड साइड पे है, ठीक है। ये मैट्रिक्स हम चेंज करेंगे आइडेंटिटी मैट्रिक्स में। आप ऑपरेशन अप्लाई करते जाइए और इसको आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाइए, समझ गए।
जैसे ही हम इसको आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनाएंगे, जो ऑपरेशन आप लेफ्ट हैंड साइड पे अप्लाई कर रहे हैं वही आपको राइट हैंड साइड पे अप्लाई करने हैं। जैसे यहाँ पे हमने ये दो, दो जगह हमने जो इस नंबर को इस नंबर को जीरो बनाना है, तो जो नंबर आर रो में से आर टू में से आर रो वन घटाएंगे, आर थ्री में से रो वन माइनस करेंगे, यही ऑपरेशन सेम टू सेम इधर अप्लाई करेंगे। ठीक है, इधर जो भी मैट्रिक्स बन रही है मैटर नहीं करती, लेफ्ट हैंड साइड पे आपको आइडेंटिटी मैट्रिक्स में चेंज करना है, यानी ये मैट्रिक्स आ जाएगी आइडेंटिटी, इधर जो भी मैट्रिक्स आती है into A, then this matrix is inverse of A, because A into B is identity आ जाता है, देन एक मैट्रिक्स दूसरे मैट्रिक्स का इनवर्स होती है। ठीक है, तो इस तरह से सॉल्व करना है।
तो लास्ट क्वेश्चन है सेवन्थ क्वेश्चन, वो मैं नेक्स्ट लेक्चर में ही कराऊंगी आपको, थोड़ी टाइम की शॉर्टेज है, तो आप इसको ट्राई कीजिए। और कंप्लीट एक्सरसाइज का लिंक मैं जो है पीडीएफ बना के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ से चेक कर लेना। और सेवन्थ क्वेश्चन अगर क्लियर नहीं होता है तो नेक्स्ट लेक्चर में करवाऊंगी मैं आपको, आज इतना ही करवाएंगे और इसको ट्राई कीजिए। And thank you for watching my video.